तो देखे दोस्तो आज मैं आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आ चुका हूँ और इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिसकस करने वाला हूँ SSC MTS 2019 का जो महराष्टरा जोन का एक्सपेक्टेट कटफ होने वाला है वो क्या रह सकता है देखे दोस्तो महराष्टरा जोन एक ऐसा जोन है जिसके कटफ का इंतजार हर एक कैंडिडेट को है जिसका कटफ क्या जा सकता है क्या नहीं जा सकता है उसका इंतजार हर एक कैंडिडेट को है क्यूं है इंतिजार कैसे है और किस तरह से और क्या cut up जाएगा इन सभी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में बहुत ही अच्छी से discuss करेंगे तो देखें दोस्तो महराश्रा जोन एक ऐसा जोन है जिसका आप जानते हो कि यह मतलब ऐसा जोन है जिसका जो कटफ है प्री का कटफ इस बार SSE MTS में सबसे कम जाने वाला मतलब सबसे कम cut-up वाला state जो है वो है आपका महराष्टरा जी हाँ दोस्तों महराष्टरा एक ऐसा state है जिसका UR का cut-up सबसे कम गया है इस बाटिक है तो इसलिए महराष्टरा जून इतना trending में आ चुका है और सबको इसका expected cut-up का इंतजार है इसलिए मैंने सूचा कि other states के cut-up को बनाने से सबसे पहले मैं जैसे कि आप लोग जानते हो मैंने कुछ दिन पहले देली और West Bengal का भी cut-up अप्लोड किया है तो आप लोग जाके उसको देख लीजेगा से 25 साल का जो group था उसमें number of vacancies कितनी है ठीक है दोस्तो हम लोग आते हैं तो देखिए दोस्तो यहाँ पर जो number of vacancies है जो महाराश्रा जोन की है फर्दर को आप ignore किजे गुचात कुआ को उसके लिए मैं अलग से video upload करूँग आप लोग के लिए क्लास की जो vacancies है वो है आपकी 353 AC की जो vacancies है वो है आपकी 122 ST की है 103 और EWS यानि की economical weaker section की जो vacancies है वो है आपकी 34 तो टोटल मिलाकर कितनी होगी vacancies दोस्तों तो 1347 टोटल number of vacancies हो गई है ठीक है तो अब हम लोग आता है इसके जो actually pre के जो cut-up गया था उसको हम लोग थोड़ा से देख लेते हैं ठीक है देखे दोस्तों जो 1825 साल के जो group था उसका जो pre का cut-up गया था यूर का तो यूर का देखे सब cut-up गया था 67.88 यानि कि आप जो जानते हो कि इस बाल जो MTS का pre का जो result निकला है उसमें सबसे कम cut-up जाने वाला ओ भी यूर कैटेगरी में सबसे कम cut-up जाने वाला जो state है वो none other than महराश्टरा है तो इसलिए सभी के मन में ये trending में राता है सभी को मतलब बार बार ये सोच खाये जा रहा है ये confusion खाये जा रहा है कि आखिर महराश्टरा जोन का क्या होगा final cut-up क्या हो सकता है कितना तक increase करेगा सबको महराश्टरा जोन से ही सबसे ज़्यादा expectations है तो देखे दोस्तों मैं आप लोग बता देता हूँ कि महराश्टरा जोन को cut-up को analyze करने के लिए आप लोगो देखना है कि महराश्टर में जो सीटे है वो है आपकी 1347 जिसमें सब्सक्राइब के जो सीटे बन रही है वो है आपकी है 735 ठीक है देखे नमबर आप सीट काफी अच्छी है महराश्टरा जोन में 1347 और 735 बहुत ही अच्छी सीटे है तो देखे दोस्तों महराश्टरा जो यूर काटेकरी के जो कटफ बन रहा है वो 67 बन रहा है लेकिन मैं आप लोगो बता देता हूं कि अगर जीज़ भी बन देका मैंने आप लोगो पहले ही बताया था मिनिमम आप एट एड करना लेकिन देखे दोस्तों महराश्टरा जोन एक ऐसा जोन है जिसमें मतलब कटफ को सबका इंतजार है कि final cut-up हो सकता है कि माराश्टरा जोन का कट जाए मनलब कम हो जाए ठीक है लेकिन मैं आप लोग अपने हाथ में कि माराश्टरा जोन के लिए क्यूं इसके पीछे मैं लॉजिक आप लोगो बता देता हूं कि माराश्टरा जोन का मिनिमम आप लोग 10 मार्क इसलिए लेकर चलना पड़ेगा क्यों कुश्य कम जाएगा ही जाएगा तो जाहिर सी बात है सबसे कम भी जा सकता है यहां पर final cut- तो देखिए बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं सबसे पहले एक ऐसा मतलब आप स्टेट है जिसमें जो चैनिदेट होता है वो लोग हमेसा प्राइवेट जोपस के पीछे भागते हैं गौर्मेंट जोपस के उपर फोकस नहीं करते हैं उनका उतना सोच नहीं जाता है वहां पर नंबर आफ कम्पीटिशन कम हो जाता है इस वज़े से क्या होता है नंबर आफ कम्पीटिशन कम हो जाता है लेकिन कम्पीटिशन कम होने का वेज़े से यहां पर कटफ जो है वो कम चला जाता है यह फैक्ट है इसको आप लोग को एकसेप्ट करना पड़ेगा ठीक है और रहासावल जो यूर कैटेगरी होता है जो कटफ गया वो 67 तो फाइनल कटफ है आप लोग अगर जीज़ बी मंदे का 77 के प्लस नंबर आ रहा है ठीक है दोस्तो 77 का जीज़ बी बंदे का प्लस नंबर आ रहा है वो लोग महारास्टा जोंसे एक्सपेक्टेशन रख सकते हो मोर देन 75 परसेंट याद रखेगा मोर 75% अगर जिस भी बंदे का 77 के प्लस मार्क्स आ रही है और हाँ 77 से प्लस अगर जीते में मार्क्स आएंगे वो उनके लिए बेनेफिशियेवल होगा ठीक है और अब हम लोग आते हैं इसके बाद जो जिसका कम कटफ गया था जिस भी कैटेगरी का तो वो था आपका देखो EWS और OBC दो कैटेगरी ऐसे हैं जिनके सेम कटफ गयते हैं यानि कि EWS के 66.53 गयते हैं और OBC के 66.77 कटफ गया है यहां पर ठीक है तो और देखे AC भी एक ऐसा कैटेगरी जिसका भी कटफ 66.19 मतलब आप देख रहे हो कॉम्बिनेशन देखो कि EWS OBC और आपका C, 3 कैटेगरी से हैं जिनके कटफ same गया है ठीक है डोस्तों तो अभी है सी बात है Final में में भीambling , final में क्या होगा न कि final में 3 कटफ सेम नहीं जाएगा लेकिन क्या होगा ठीक है 75 प्लस और 76 प्लस जितने भी मार्क्स आ रही है वो उनके लिए इनफ है ठीक है ओबी सी कैटेगरी इसके लिए इसके अलावार रहे गया आपका सब्सक्राइब कर सकते हैं लगा सकते हैं लगा सकते हैं ठीक है लेगे मेरा सोच यही रहेगा मेरा आपसे यही कहना रहेगा कि जिस भी बंदे अब आते हैं नेक्ट कैटेगरी हमारा इस्ट कैटेगरी में लोग हो देखे फिप्टी फॉर नमबर गया है तो अगर जीजबी बंदे का मैक्सिमम प्लस नमबर बन रहे हैं तो वो लोग आपसे एक्सपेक्टेशन रहे सकते हो माहारा आश्रा जोन से दिल खोल के expectation रखो don't worry about it 75% more than expectation आप लोग रखो और बाकी बात जो cut-up होगा वो एक दो नमबर उपर नीचे हो सकता है ठीक है नीचे तो नहीं होगा लेकिन उपर जरूर होगा एक या दो नमबर maximum ठीक है अब हम लोग आते हैं ठीक है और अगर हम लोग EASM के बारे में discuss कर लें तो EASM को आपका total है 1-1 यानी कि एक तो एक अईस अईस वेकर लिए अनुमबर उकर जाया है और अपका अपका 40 ओबी सी याने के लिए वापका 58 है यानी कि देखो यहां पे जो ओवी सी का वैकर येंसिजिए वो यूँ आ के पेरिंग में ज्यादा है ठीक है इस ठीक को याद रहए यूर के कंपेरिंग में जाता है और एस्टी का नाइन और एड़ू एस का भी नाइन है तो अब लोग आते हैं इसका जो प्री का जो गया था उसमें लोग आते हैं तो देखे जो यह यूर का गया था वह गया था कम जाने का रिजन आप यहीं समझ लो कि जब टोटल नंबर अफ वेकेंशिस उसका 1347 था तो भी फाइनल कटफ उसका कितना गया 67 कितना गया यूर का मतलब यूर का जो प्री का फाइनल कटफ था वो कितना गया 67 आप यहां पर देखो एक सो एक कई सी वेकेंशिस है लेकिन य आइसा नहीं है की कटफ ती नंबर चार नंबर से वे यही कर रह तो यह तो हमना से है यह बंदिया जो क बंदिया प्रोटाका मूब मैं ज्यादा तर भरते हैं ठीक है डैली हो गया यह सब क्या होता है रेट जोन्स में आ जाते है उडिसा को हटा दीजी उडिसा रेट जोन में नहीं आती है ठीक है डैली हो गया कोलकाता हो गया यूपी हो गया राजिस्थान हो गया यह सब रेट जोन्स में आ जाते है ठीक है तो और महराश्रा जो है, ग्रीन जोन का इस बार काम कर रहा है, ठीक है, तो इसलिए देखे, 71 यहां का cut-up गया है, तो final cut-up अराम से, जिस भी बंदे का more than 82 marks बन रहे हैं यहां पर, ठीक है, more than 82 marks, 18-27 साल के group में, तो वो लोग अराम से महराश्रा जोन के बारे में सोच सकते हैं, एकदम tension लिए, ठीक है, तो next हम लोग आते हैं, जो OBC और EWS में देखते हैं, तो देखे, OBC और EWS का same cut-up यहां भी गया है, 68 and 68, तो tension की बात नहीं है, final cut-up में, आप लोग जश्ट एक नंबर या दो नंबर का उपर नीचे होने वाला है, इसना आराम से, ठीक है, तो जिस इसी category के बार में, EWS category के बार में सो सकते हो, ठीक है, अब देखो, यहां पर एक fact, change हो गया, क्या change हो गया, कि जो इसी category का cut-up है, वो है 70, मतलब आप एक चीज नोटीस करो, जो इसी category का cut-up है, वो कितना है 70, यानि कि इसी category के जो बंदे हैं, जिन्होंने अपना category लेकर रख को भी क्वालिफाई किया है, जिस वैसे यहां पर एसी category का cut-up है, वो आटोमेटिकली इंक्रीस कर गया, क्या हो आटोमेटिकली इंक्रीस कर गया, तो जिसके वैसे, EWS और OBC जो है, वो एसी category के नीचे चला गया, तो जाहिर सी बात है, कि अगर आपको final cut-up को qualify करना है, तो यहां भी आपको more than 80 plus number आपको यहां पर लाना ही पड़ेगा, ठीक है, more than 80 plus, यानि कि 82 के आसपास, यूर से जस्ट एक या दो नंबर नीचे ही रहेगा, इसका, तो देखे, यूर से जस्ट एक या दो नंबर ही नीचे यह रहने वाला है, ठीक है, तो महराष्टर जोनका just chron chronological wise मैं आपको बता देता हूं, chronological order मैं आप लोगो बता देता हूं कि अगर सबसे जादा जो cut-up जाएगा, यहां पर final cut-up वो UR का होगा, ठीक है, thereafter SC का होगा, उसके बाद आपका EWS आने वाला है, ठीक है, तो इस चीच को अच्छे से समझ दो आप, यही fact है, ठीक है, तो उमीद है, आप लोगो clear हो गया, क्योंकि देखें, महाराश्रा जोनका जो इंतजार है, वो सभी को था, हर एक बंदी को था, कि महाराश्रा जोनका क्या expected cut-up जा सकता है, ठीक है, तो मैंने आज finally आप लोगो upload कर दिया है, इसके अलावा भी, अगर किसी भी बंदे को, किसी लाइक किजिए, चैनल को सब्स्राइब किजिए, बेल आइकोन दबा दीजिए, ताकि हर एक अपडेट आप लोगो सबसे पहले मिले मेरे तरब से, और हर एक चीज का information आप लोगो मिले, और इसके अलावा भी, अगर कोई वीडियो, मतलब किसी भी चीज का आपका doubt होगा, तो आप लोगो कमेंट किजिए, मैंने उस पर एक special वीडियो भी बना दूँगा, ठीक है, इसके अलावा मैंने कल, इसे CHSL 2018 का टाइपिंग के लिए, एक special वीडियो अपलोट किया है, ठीक है, आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि वीडियो काफी profitable है, काफ